हेलो बच्चों, माई सेल्फ रघुराज सिंह, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel Vibrant Physics by Raghuraj sir. बिना कोई टाइम किल किए हुए वर्क power एनर्जी का लेक्चर नंबर फोर स्टार्ट करता हूँ। पिछली क्लास में आपको मैं पिछली क्लासेस में दो क्लास है work done by the constant force पढ़ा रहा हूँ। पिछली क्लास में फ्रिक्शन का वर्क डन स्टार्ट किया था, स्टेटिक फ्रिक्शन का कंप्लीट कर दिया था, काइनेटिक फ्रिक्शन का कंप्लीट नहीं किया था क्योंकि उसमें कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट थे और वीडियो लेंदी हो जाता, इसलिए जहाँ पर रोकना था प्रॉपर समय पर रोक दिया था। अब जरा वहीं से चीज़ें स्टार्ट होंगी, ठीक है, वहीं से एक एग्जाम्पल से स्टार्ट करूँगा, पीछे की चीज़ों को रिमाइंड कराते हुए आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। हेडिंग लगा लीजिए, work power and energy lecture four. चलिए क्वेश्चन देखिए, देखिए ये फाइव के जी का ब्लॉक है, एक इंक्लाइन प्लेन के ऊपर रखा हुआ है। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इसका मान लीजिए म्यू इक्वल टू वन दिया हुआ है, ठीक है, म्यू इक्वल टू वन। इसका यहां से तक हाइट टेन मीटर दिया है। आपको बताना है find the work done by the gravity, gravity का वर्क डन ए से बी में बताना है। आपको work done by the normal reaction बताना है अगर ब्लॉक ए से बी जाएगा तो, और आपको काइनेटिक फ्रिक्शन का वर्क डन बताना है, ठीक है। चलिए मेरे दोस्तों, एकदम आसान क्वेश्चन। सबसे पहले आप बना लीजिए किसी भी लोकेशन पर इसका फ्री बॉडी डायग्राम। उससे पहले आप ये देखिए कि एंगल 53 एंगल ऑफ रिपोज से ज्यादा है, क्योंकि अगर कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन वन है तो एंगल ऑफ रिपोज कितना आएगा 45 डिग्री, क्योंकि टेन इनवर्स म्यू होता है, इतना रटा चुका हूं पढ़ाते पढ़ाते। ये एंगल ज्यादा है तो जैसे ही ब्लॉक को आप रिलीज करोगे ब्लॉक अपने आप चल देगा। अगर ब्लॉक को किसी जनरल पोजीशन पर देखोगे, किसी जनरल पोजीशन पर ये थीटा आपको कितना दिया हुआ है बताइए, 53 डिग्री। आराम आराम से देख लीजिए, कौन हूँ जल्दबाजी नहीं, physics जैसा आसान सब्जेक्ट पढ़ाने का मुझको सौभाग्य प्राप्त हुआ। अब देखिए नॉर्मल रिएक्शन इस तरीके से लगेगा, ठीक, इधर लगेगा direct M G sine theta, इधर लगेगा एम जी कॉस थीटा, कोई दिक्कत नहीं, और इधर लग जाएगा एफ के। आपको सभी फोर्सेस के वर्क पूछे, ठीक है। चलिए एक एक करके फाइंड आउट कर देते हैं। अगर ये एच है तो आप एक काम करो, इसका लेंथ और फाइंड आउट कर लीजिए। आप इसका लेंथ यहाँ से यहाँ तक का लेंथ और फाइंड आउट कर लीजिए। लेंथ में आप क्या फॉर्मूला यूज कर दोगे बताइए, tan fifty three degree, tan fifty three degree is equal to perpendicular, sorry मैं गलत लग गया इसको, Sine 53, sine 53 equal to perpendicular upon hypotenuse. Perpendicular कितना आएगा, एच आएगा, और हाइपोटेन्यूज कितना होगा, एल होगा। इसको हमने एल मान लिया। साइन 53 जमाने से कितना होता है बताइए, ये होता है four by five equal to ten by L. तो यहाँ से प्यारे बच्चों एल की वैल्यू आ जाती है, कितना आ जाता है बताइए, एल इक्वल टू ये आ जाएगा फिफ्टी बाई फोर, और फिफ्टी बाई फोर होता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव मीटर। ओके, ये आ जाता है। तो यहाँ पर एल की वैल्यू आ जाती है ट्वेल्व पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव मीटर। ओके, चलिए वर्क डन लिखते हैं, हटाएँ इसको यहाँ से, यहीं लिख देंगे सभी वर्क डन। अब देखिए डब्ल्यू ग्रेविटी इतना पढ़ा दिया। ग्रेविटी के वर्क को चाहे तो आप ऐसे लिखो कि work done by the M G sine theta plus M G cos theta. M G cos theta कोई वर्क करेगा नहीं क्योंकि वो लगेगा डिस्प्लेसमेंट के perpendicular. M G sine theta work करेगा और M G sine theta constant है, सीधे सीधे हो जाएगा M G sine theta into twelve point five. या ये कहिए कि एम जी इसमें इधर लग रहा होगा और ये हमेशा नीचे लगता रहेगा, हमेशा नीचे लगता रहेगा। ब्लॉक को कहीं भी ले लो, किसी भी पोजीशन पर ले लो आप, और एम जी का वर्क किसी भी पाथ पर डिपेंड नहीं करेगा क्योंकि कांस्टेंट फोर्स है, और सीधे सीधे हो जाएगा M G into displacement in the direction of M G. तो बताइए एम जी यहाँ इस लाइन पे यहाँ लग रहा था और फाइनली यहाँ तक आ जाएगा, तो डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, एच मीटर होगा। तो सीधे सीधे आंसर कितना आएगा, एम जी एच। मास कितना था फाइव, जी होता है टेन, एच कितना हो जाएगा दस, and this is equal to how much, five hundred joule. ठीक है, नॉर्मल रिएक्शन के वर्क में कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए, जीरो होगा क्योंकि हमेशा डिस्प्लेसमेंट के या वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगा। इसलिए अगर ये ब्लॉक इधर किसी वी की वेलोसिटी से भाग रहा होगा तो यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन इस तरीके से होगा। ठीक है, और यहाँ पे लग रहा होगा ये काइनेटिक फ्रिक्शन एफ के। और बताइए डब्ल्यू एफ के, एफ के का वर्क देखोगे तो एफ के इस डायरेक्शन में लगेगा, नेगेटिव वर्क करेगा क्योंकि ब्लॉक जाएगा ए से बी और फ्रिक्शन लग रहा होगा अप द इंक्लाइन और ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट होगा डाउन द इंक्लाइन, इसलिए काइनेटिक फ्रिक्शन का वर्क क्या होगा, नेगेटिव होगा। काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा कितना बच्चों, ये लगेगा mu M G, mu M G cos theta. ठीक है, mu M G cos theta. तो काइनेटिक फ्रिक्शन का वर्क लिखेंगे तो आ जाएगा minus mu M G cos theta into displacement कितना है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ये आ जाएगा। ठीक है, सब आसान है, वैल्यू पुट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पर एक स्पेशल नोट होता है, बहुत ही स्पेशल नोट, इतना पॉज करके पहले उतारिए। देखिए स्पेशल कॉन्सेप्ट, इसके लिए मैंने पिछला लेक्चर नहीं पढ़ाया था इसको पूरा करने के लिए, क्यों इसमें मुझे बहुत कुछ बताना था, स्पेशल कॉन्सेप्ट। देखिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में देखिए काइनेटिक फ्रिक्शन एक नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है, और नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेज मैंने अभी आपको पढ़ाई नहीं है, पर आपको पहले ही बता दूँ, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेज की सबसे खास बात ये होती है कि उनके वर्क डन पाथ पर डिपेंड नहीं करते हैं। लेकिन काइनेट, सॉरी मैं गलत बोल गया, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस के वर्क पाथ पर डिपेंड करते हैं। पर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आप ये देखेंगे कि काइनेटिक फ्रिक्शन का वर्क पाथ पर डिपेंड नहीं करेगा। देखिए अगर ये यहाँ से यहाँ तक एल है, बहुत अच्छा पॉइंट बता रहा है, एल है, और ये कोई भी एंगल है, ध्यान से समझना, और अगर यहाँ पे म्यू है, मान लीजिए म्यू, तो देखिए जब ये ब्लॉक, ब्लॉक टॉप से बॉटम तक ये पहुंचेगा, टॉप से बॉटम, तो यहाँ पे ये लग रहा होगा एफ के, एफ के कितना होगा बताइए, mu M G cos theta होगा, एफ के होगा mu M G cos theta, क्योंकि आपको पता है एम जी साइन थीटा इधर लगेगा, एम जी कॉस थीटा इधर लगेगा। Perpendicular to the incline plane बच्चों कोई भी मोशन नहीं होगा, इसलिए perpendicular to the incline forces क्या करेंगे, बैलेंस करेंगे, तो एफ क्या आ जाएगा mu M G cos theta. अगर ये एल है तो बताइए ये, ये डिस्टेंस कितना होगा यहाँ से यहाँ तक, ये बताइए कितना होगा, एल डैश कह दीजिए आप इसको। तो बताइए आप इसमें डेफिनेशन यूज करेंगे कॉस थीटा, डेफिनेशन आप यूज करेंगे इसमें कॉस थीटा, और कॉस थीटा को क्या लिखेंगे बताइए, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो एल अपॉन एल डैश। तो यहाँ से बताइए जो एल डैश होगा वो होगा एल अपॉन कॉस थीटा, ठीक है। इसको मैं ऐसे ही लिख लेता हूँ, एल डैश बराबर एल अपॉन कॉस थीटा, यही लिख लेता हूँ, क्लियर है, यही लिख लेता हूँ, एल डैश बराबर एल अपॉन कॉस थीटा। अब बताइए अगर इस पॉइंट को मैं ए मान लेता हूँ और इसको यहाँ पर बी मान लेता हूँ, तो डब्ल्यू एफ के, डब्ल्यू एफ के ए से बी, बड़े ध्यान से देखना, एक तो नेगेटिव वर्क करेगा और ये आ जाएगा माइनस एफ के का मैग्नीट्यूड इनटू डिस्प्लेसमेंट कितना है बताइए, एल अपॉन कॉस थीटा, बड़े आराम से। तो डब्ल्यू एफ के ए से बी बराबर एफ के का मैग्नीट्यूड कितना बताइए, minus mu M G cos theta into L upon cos theta. Cos theta से कॉस थीटा मर जाएगा, और ध्यान से देखिए बड़ा इंटरेस्टिंग रिजल्ट आ गया, minus mu M G L आ गया। कहने का मतलब वो इस बात पर डिपेंड ही नहीं कर रहा है कि इसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन क्या है। फ्रिक्शन फोर्स का वर्क डन, प्लीज अनसन बात नहीं होगी, जितना बता रहा हूं उतना समझिए। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में फ्रिक्शन फोर्स का work done angle of inclination पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ठीक। ये क्या है, इंडिपेंडेंट Independent of angle of inclination, angle of inclination पर डिपेंड नहीं कर रहा है। बड़े आराम से देख लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एंगल ऑफ इंक्लिनेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल लेंथ पर डिपेंड करता है। ये यहाँ से यहाँ जाने में work done minus mu M G L, minus mu M G L आएगा, ठीक है। इसको और बेहतर क्वेश्चंस में देखिए। कुल मिला के बात यह है कि अगर मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहूँ, यहाँ पर जरा समझिए, ये अगर थीटा है यहाँ पर, ये यहाँ से एक्स है, ये यहाँ से वाई है, और इसको मान लीजिए मैं जेड कह दूँ, और अगर इसका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है तो किसी भी शेप की बॉडी को ले लो, कोई, कोई भी मास एम, अगर ये बॉल यहाँ से यहाँ जाएगी, इसको मैं लोकेशन ए कह दूँ, इसको लोकेशन बी कह दूँ, तो जो डब्ल्यू एफ के होगा ए टू बी, अच्छा यही वर्क डन बी से ए होगा, हाँ बी से ए में पॉजिटिव हो जाएगा, नहीं होगा पॉजिटिव, क्यों जब आप इसको ऊपर घसीट के ले जा रहे होंगे तो फ्रिक्शन इसके अपोजिट लगेगा, ठीक है, तो वही फ्रिक्शन का वर्क डन यही होगा डब्ल्यू एफ के, चाहे बी से ए ले लो, ठीक है, और कितना होगा बताइए, डायरेक्ट इसको याद करो, माइनस म्यू एम जी और कितना होगा एक्स होगा, इसको याद करने की आवश्यकता है, minus mu M G X होगा, ठीक, ठीक है, बहुत अच्छा पॉइंट है, इसको याद कर लीजिए, बहुत यूज करूँगा क्वेश्चंस में, आपको मजा आ जाएगा कई जगह अगर ये बात आपने पहले से याद कर रखी है तो, ठीक है। चलिए चलिए पॉज करके उतारिए, चलिए ठीक है, इसमें देखिए और आप, आपको अच्छा पॉइंट बताते हैं। जैसे देखिए ये क्वेश्चन इस तरह से होता, एंगल पर डिपेंड कर ही नहीं रहा है, ये होता, फिर ये होता, चलो तीन पे ले लेते हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, ये मान लीजिए एंगल है थीटा वन, और ये यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक इसी पर डिपेंड करता है। ये मान लीजिए होता एक्स वन, ये यहाँ से यहाँ तक, ये, ये होता एक्स टू, तो ये भी यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा, एक्स टू हो जाएगा। ये मान लीजिए एंगल है थीटा टू, और ये यहाँ से यहाँ तक, ये एंगल होता थीटा थ्री, और ये डिस्टेंस होता एक्स थ्री, तो ये डिस्टेंस भी यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक्स थ्री हो जाएगा। आराम आराम से देख लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब मान लीजिए यहाँ पे एक ब्लॉक रखा हुआ है, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ का कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है, यहाँ का भी म्यू मान लेता हूँ, मान लेता हूँ म्यू, और यहाँ का भी म्यू मान लेता हूँ। और फिर मैं इस ब्लॉक को मास, ठीक है, एम का मास है, इसको इस रास्ते से ले जा रहा हूँ, ठीक है, इस रास्ते से देखिए, ठीक है, इस रास्ते से। तो बताइए इसको मान लीजिए मैं यहाँ से ए से पहले लेके बी पहुँचा, बी से लेके फिर इसको मैं सी पहुँचा, और सी से फिर मैं इसको डी लेके पहुँचा। तो बताइए जो डब्ल्यू एफ के होगा, डब्ल्यू एफ के ए से बी, बी से सी, सी से डी, ये बराबर। अब देखिए पहले आप यहाँ से ले जाएँगे इसको, तो बताइए इसमें वर्क डन क्या होगा, सीधे सीधे बताओ, क्या minus mu M G into X three होगा? बिल्कुल होगा। फिर इसमें वर्क डन कितना होगा बताइए, minus mu M G into X two होगा, बिल्कुल होगा। फिर इसमें जो वर्क डन होगा कितना होगा बताइए, minus mu M G into X one होगा। तो ये जो डब्ल्यू एफ के हो जाएगा ये आ जाएगा माइनस म्यू एम जी और X one plus X two plus X three हो जाएगा, ठीक। और X one plus X two plus X three, मान लीजिए टोटल लेंथ होती इसकी यहाँ से यहाँ तक, ये होती टोटल लेंथ एल, और भले इसका हाइट होता एच, इसका हाइट यहाँ से यहाँ तक कितना होता, एच होता। तो एच पे तो डिपेंड ही नहीं कर रहा है, केवल एल पे डिपेंड कर रहा है। तो बड़ा अच्छा पॉइंट बन के आ जाता है, ये जो डब्ल्यू एफ के हो जाता है, ये हो जाता minus mu M G into L हो जाता। यार physics बहुत ही आसान सब्जेक्ट होता है, बस आप इसको मेरे तरीके से पढ़ के देखो। IIT एडवांस के क्वेश्चंस चुटकियों में ना सॉल्व करा दिए, हलवा क्वेश्चन लगेंगे, कोई रॉकेट साइंस नहीं है physics, बस आपके टीचर के फंडे भी क्लियर होने चाहिए, इससे भी स्टूडेंट की अंडरस्टैंडिंग लेवल पर फर्क पड़ता है, मैं आपको बता रहा हूँ। क्लियर आपको? ठीक है। अब देखिए इसी को मैं मॉडिफाई करता हूँ। जब आपको पता है कि इन सब जो भी मैंने अप एंड डाउन्स किए हैं इन पर डिपेंड ही नहीं कर रहा है, तो मैं किसी भी शेप का ले लूँ इसको, फिर मैं किसी भी शेप का ले लूँ। तो देखिए एक बहुत ही फेमस बुक, बुक आपने सुनी होगी रोडो, उसका एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, किसी भी शेप का ले लूँ उसको। हाँ, ये अगर यहाँ से यहाँ तक एल है, ये यहाँ से यहाँ तक एल है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और ये यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए एच है, ठीक है। तो अगर इसका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मान लीजिए म्यू है, तो बताइए अगर इस बॉल को या ब्लॉक को अगर हम यहाँ से ले जाते हैं ये इधर, ठीक है, ठीक है, इधर से ले जाते हैं ए से बी, या इसको हम बी से ए लाते हैं, क्योंकि फ्रिक्शन, काइनेटिक फ्रिक्शन हमेशा कैसा वर्क करेगा, नेगेटिव ही करेगा इस तरह के केसेस में तो, क्योंकि अगर आप बी से ए ले जाओगे तब भी फ्रिक्शन मोशन का अपोज करेगा, पर ये इस पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, ना एच पे डिपेंड करेगा। बताइए जो डब्ल्यू एफ के आएगा, चाहे आप ए से बी में कैलकुलेट करेंगे, चाहे आप डब्ल्यू एफ के बी से ए में कैलकुलेट करेंगे, बताइए दोनों ही केसेस में कितना आएगा बताइए, minus mu M G into L आएगा। इसको फाइनली आप याद कर लीजिए। इस फंडे को बताने की वजह से मैंने पिछले क्लास में लेक्चर को रोक दिया था और कोई बच्चों बात नहीं थी, ठीक है। करिए, चलिए करिए, ठीक है, करिए आप इसको। और देखिए इसमें अच्छा क्वेश्चन दिखाता हूँ आपको, और अच्छा क्वेश्चन दिखाता हूँ। जैसे ये एक फेमस क्वेश्चन होता, बहुत ही फेमस क्वेश्चन हम बता देते हैं आपको। ये मान लीजिए एक सरफेस है, ठीक, सरफेस है, और एक इसका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना है, म्यू है। ब्लॉक इस तरीके से यहाँ पर रखा हुआ है, ब्लॉक यहाँ पर रखा हुआ है। मान लीजिए हम इसको यहाँ से यहाँ ले जा रहे हैं, यहाँ तक, यहाँ तक ले जा रहे हैं इसको, ठीक है। इस पॉइंट को हम बी कह रहे हैं, इसको हम ए कह रहे हैं, ओके। और कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इसका म्यू है, ठीक है, म्यू है। अब ये एंगल मान लीजिए 53 डिग्री है और इसका रेडियस है आर, तो आपको फ्रिक्शन फोर्स का वर्डन बताना है A to B, W F के ए से बी में, ए से बी में फ्रिक्शन फोर्स का वर्डन कितना होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, जो फंडा भी आपको बताया है, फ्रिक्शन फोर्स का वर्डन किसी पाथ पर डिपेंड करता नहीं है। तो अब आप देखिए केवल ही हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ये देख लीजिए, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये आपके लिए काम का है। तो अगर रेडियस आर है और ये 53 है तो ये कितना हो जाएगा बताइए, आर साइन 53, और आर साइन 53 कितना होगा बताइए, ये होगा फोर आर बाई फाइव होगा, ठीक। पाथ पर डिपेंड करता नहीं है तो फ्रिक्शन फोर्स का वर्डन ना ही इस एच पर डिपेंड करता है, यहाँ से यहाँ तक जो एच होता है इस पर भी डिपेंड नहीं करता है, केवल ये यहाँ से इस पर डिपेंड करेगा फोर आर बाई फाइव पर। तो बताइए सीधे सीधे जो आंसर आ जाएगा डब्ल्यू एफ के ए से बी में बराबर, बताइए कितना आ जाएगा, लिखिए अपने आप, बताइए कितना आएगा। ये आ जाएगा सीधे सीधे minus mu M G L into mu M G, sorry ये फोर आर बाई फाइव आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर आर बाई फाइव। तो इसका जो आंसर आएगा minus four mu M G R by five आएगा। क्लियर, ये इसका आंसर आएगा, ठीक है। कोई भी हो, कोई भी हो। और क्वेश्चन करा एकदम आसान है, आपके पकड़ में होना चाहिए एकदम। जैसे इसमें और बढ़िया क्वेश्चन ऐसे ही कराते जाएं यार, कुछ होता थोड़ी ना। जैसे मान लीजिए होता कुछ थोड़ी, physics तो ऐसे ही आसान बन जाती है। जैसे ये होता, ये पैराबोला होता मान लीजिए, ये होता एक्स एक्सिस, ये होता वाई एक्सिस। अब मान लीजिए एक ब्लॉक यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक, इसकी इक्वेशन दे रखी है मान लीजिए x square equal to X square equal to eight Y, ठीक है, ये मान लीजिए दिया हुआ है। तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट मान लीजिए जीरो कॉमा जीरो। अब मान लीजिए यहाँ पर हम कुछ भी कह देते, जैसे ये पॉइंट कह देते, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट मान लो ये कोई पॉइंट है, ये ओ पॉइंट दिया हुआ है और इसको हम पी कह देते, और पी के मान लीजिए कोऑर्डिनेट आपको हम दे देते, वाई को टू ले लें, टू, तो एक्स सीधे सीधे कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, फोर कॉमा टू ले लेते हैं, ओके। और अब मान लीजिए इसको घसीट के यहाँ पहुँचाना है, तो वो तो वर्क एनर्जी थ्योरम में सब बात आ जाएंगी, पर फ्रिक्शन फोर्स का वर्क डन बताना है ओ से पी, तो डब्ल्यू एफ के बताइए ओ से पी में कितना होगा, ओरली करो बताइए, सीधे माइनस म्यू एम जी, क्योंकि पाथ पे डिपेंड ही नहीं करता, तो आपको केवल ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ये चाहिए इसमें यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। अब बताइए ये किसके बराबर होगी, क्या एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर होगी? एक्स कोऑर्डिनेट कितना बताइए, फोर है, ये कितना बताइए, फोर। तो बताइए सीधे सीधे इंटू किससे कर देंगे बताइए, फोर से कर देंगे, ये आ जाएगा minus four mu M G. एकदम आसान हो गया ना बच्चों की तरह, एकदम आसान हो गया ना, ठीक है। तो ये फंडा मुझे बताना था पिछली क्लास में, इसलिए मैंने आपको आपके लेक्चर को रोक दिया था वहीं पर, ठीक है। बहुत अच्छा फंडा है, पॉज करके उतारिए। अब देख लेते हैं work done by the pseudo force, ठीक है। तो कांस्टेंट फोर्स में ये आखिरी है, ठीक है, आखिरी है, फिर पढ़ाएंगे आपको इसके बाद work done by the variable force. तो work done by the pseudo force, तो देखिए सूडो फोर्स पहले तो नॉन इनर्शियल फ्रेम से आएगा, तो सूडो फोर्स का वर्क ग्राउंड वाले ऑब्जर्वर को कभी नहीं समझ में आएगा, क्योंकि वो, वो ऑब्जर्वर, ग्राउंड वाला ऑब्जर्वर कभी सूडो फोर्स फील ही नहीं करेगा। सूडो फोर्स फील करेगा किसी नॉन इनर्शियल फ्रेम में बैठा हुआ ऑब्जर्वर। तो सूडो फोर्स का वर्क डन केवल कौन लिखेगा, नॉन इनर्शियल फ्रेम वाला ही ऑब्जर्वर सूडो फोर्स के वर्क को लिखेगा। ये बात लिख लीजिए आप अपने शब्दों में, मैं तो एक एग्जाम्पल से बढ़ता हूँ, मेरे लिए, मेरे लिए तो सब नॉर्मल है। अब देखिए अगर मैं ग्राउंड फ्रेम की बात करता हूँ, ये क्वेश्चन है, तो find the work done by the pseudo force in one second, ठीक है। अब देखिए इस ब्लॉक के लिए पूछा है, वो सब मैं बोल देता हूँ। अब देखिए ग्राउंड फ्रेम से तो आपको सूडो फोर्स दिखेगा ही नहीं, तो ऑब्जर्वर यहाँ पे बैठा होगा, ये, ये ऑब्जर्वर, ठीक, ये ऑब्जर्वर बैठा होगा। अब देखिए ये जो ऑब्जर्वर है, ये जो ऑब्जर्वर है, क्या ये फाइव मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सीलरेशन से राइट को जा रहा है, तो इस पर लाल रंग का सूडो फोर्स लगेगा, ये, ये आ गया, कितना लगता है एम ए नॉट, जिसकी वैल्यू कितनी आएगी बताइए, टेन न्यूटन। क्लियर हो गया। नॉर्मल रिएक्शन ऊपर लग रहा होगा, अब देखिए यहाँ पर जो एफ एस मैक्स लग सकता है वो कितना लग सकता है बताइए, वो होगा म्यू इंटू एन, और म्यू कितना है बताइए 0.2, नॉर्मल रिएक्शन कितना होगा बताइए 20, तो ये आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चों 4 न्यूटन। तो 4 न्यूटन का मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स 10 न्यूटन के सूडो फोर्स को नहीं रोक पाएगा, इसलिए ये अपनी ज़िंदगी की शुरुआत कर देगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पे क्या लग जाएगा बताइए, एफ के लगेगा। एफ के कितना होगा बताइए, 4 न्यूटन। तो क्या इसके पास एक एक्सीलरेशन आएगा बताइए, एक एक्सीलरेशन आएगा किसके रेस्पेक्ट में, इस ट्रॉली के रेस्पेक्ट में। ये क्या ट्रॉली है, ठीक है, ट्रॉली के रेस्पेक्ट में एक ए आएगा, ठीक है, इसको मैंने ए कह दिया। तो जो ए का एक्सीलरेशन ये क्या है, with respect to trolley, trolley के रेस्पेक्ट में ये, ठीक है, इसको यहाँ हटा देता हूँ। ट्रॉली के रेस्पेक्ट में ये है acceleration of block with respect to trolley. अब एक सेकंड में आपसे वर्क पूछा था, इसको भी उधर लिख दूँ उठा के, वो तो लिख ही लिया था हमने, ठीक है। एक सेकंड में वर्क पूछा था, तो एक सेकंड में ट्रॉली फ्रेम से ही सूडो फोर्स का वर्क आएगा, तो एक सेकंड में बताइए ये कितना चल जाएगा, इसके लिए ए फाइंड आउट कर लो। तो ए बताइए कितना हुआ, बताइए ट्रॉली के रेस्पेक्ट में ड्राइविंग फोर्स होगा 10 न्यूटन माइनस रेजिस्टेंस वाला फोर्स होगा 4 न्यूटन और डिवाइडेड बाई मास कितना है बताइए 2 के जी, तो ये आ जाएगा 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ओके। तो 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से भागेगा, तो आप यूज कर लेंगे S equal to U T plus half A T square, ठीक। तो एस बराबर बता यू जीरो, क्योंकि टी इक्वल टू जीरो पर यू इक्वल टू जीरो दिया है, प्लस हाफ ए कितना है बताइए 3, और टी का स्क्वायर बोले तो 1 का स्क्वायर, तो एस इक्वल टू आ जाएगा 1.5 मीटर। तो बताइए 1.5 मीटर का डिस्टेंस ये ब्लॉक चलेगा with respect to trolley, trolley के रेस्पेक्ट में, और ट्रॉली के रेस्पेक्ट में क्या आएगा, सूडो फोर्स आएगा। तो बताइए फिर यहाँ पे अगर हम लिखना चाहें डब्ल्यू एम ए नॉट, इसी को मैं सूडो फोर्स लिख रहा हूँ, बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि कांस्टेंट फोर्स है ये भी, तो बताइए 10 न्यूटन का फोर्स और डिस्प्लेसमेंट ये पॉजिटिव वर्क करेगा, 1.5 इक्वल टू कितना आ जाएगा, 15 जूल आ जाएगा, ठीक है। पॉज करके उतारिए, सूडो फोर्स भी एक कांस्टेंट फोर्स ही है, ठीक है। और क्वेश्चन करें, चलिए, जैसे मान लीजिए वेज होता है, मान लो ये 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से दौड़ रहा है, इसके ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है 2 केजी का, ठीक है, और इसका लेंथ एल मान लो यहाँ से 10 मीटर है, ये 10 मीटर यहाँ से यहाँ तक। एच जो भी एच हो, एच से तो कोई लेना देना ही नहीं, एच मान लो 2 मीटर है। क्लियर। तो अब आपको सूडो फोर्स का वर्क डन बताना है ए से बी में, तो ए से बी में कोई फ्रिक्शन नहीं, चलो मैं केवल सूडो फोर्स पे ही वर्किंग कर रहा हूँ, ठीक है, ए से बी में, ठीक है, लिख लो, find the work done by the pseudo force from A to B. A से बी में सूडो फोर्स का वर्क डन फाइंड आउट करना है। तो पहले तो मैं आपको बता दूँ, ग्राउंड फ्रेम से तो कोई सूडो फोर्स आएगा नहीं, जो ऑब्जर्वर इस फ्रेम के ऊपर बैठेगा, इस फ्रेम के ऊपर बैठेगा, इसको मान लीजिए, चलिए जो भी कह दो, ठीक है, इस फ्रेम के ऊपर जो बैठेगा, जो इस फ्रेम के ऊपर बैठेगा, जैसे मान लीजिए हमने इसको यहाँ बैठा दिया, ये ऑब्जर्वर जो होगा, ये ऑब्जर्वर इसमें सूडो फोर्स देखेगा। सूडो फोर्स बताइए क्या होगा, इस 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सीलरेशन के अपोजिट होगा, तो ये आ जाएगा बेटा इधर, ठीक है, ये आ जाएगा इधर, ये एम ए नॉट। बताइए कितनी वैल्यू होगी एम ए नॉट की, मास है टू के जी, एक्सीलरेशन 5, तो आ जाएगा 10 न्यूटन, ये आ जाएगा। अब देखिए जब ये, अब देखना जरा ध्यान से, मैं यहाँ पर इसका डायग्राम बनाता हूँ, डायग्राम इसका यहाँ बनाता हूँ। ये 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से दौड़ रहा होगा, इस ब्लॉक, इस ब्लॉक को कहीं भी ले लो, कहीं भी ले लो, जो ऑब्जर्वर यहाँ बैठेगा, इसको मैं थोड़ा सा अलग से फ्रेम बना देता हूँ, ठीक है, ये जो ऑब्जर्वर होगा, ये जो ऑब्जर्वर होगा, ये जो ऑब्जर्वर होगा, बताइए सूडो फोर्स को हमेशा क्या इसी डायरेक्शन में लगता हुआ पाएगा, इधर ही लगेगा हमेशा एम ए नॉट, हमेशा इधर लगेगा एम ए नॉट, हमेशा इधर लग रहा होगा एम ए नॉट। तो बताइए ये भी क्या कांस्टेंट है, तो सूडो फोर्स अगर ये यहाँ से लेंथ एक्स है, ये लेंथ एक्स है, तो सूडो फोर्स का वर्क सीधे सीधे क्या आ जाएगा बताइए, W M A naught equal to क्या आ जाएगा बताइए, M A naught into X, displacement in the direction of pseudo force, क्योंकि सूडो फोर्स यहाँ पर कांस्टेंट है। तो बताइए यहाँ पर ये हमेशा इसी डायरेक्शन में लगता रहेगा, तो डब्ल्यू एम ए नॉट बराबर बताइए एम ए नॉट इंटू सीधे सीधे क्या आएगा, 10 आएगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का डिस्प्लेसमेंट 10 मीटर है। तो मास कितना था 2 के जी, ए कितना था फाइव, फाइव इंटू टेन, तो ये आ जाएगा बताइए कितना, 100 जूल, 100 जूल का वर्क आ जाएगा, ठीक है, 100 जूल का वर्क आ जाएगा, कर लीजिए आराम से, 100 जूल का वर्क आ जाएगा। क्लियर। चलो फिर देखिए क्वेश्चन, बड़ा फेमस क्वेश्चन है।
ये मान लीजिए इधर ए नोट से दौड़ रहा है और t इक्वल टू जीरो पर u इक्वल टू जीरो है, ठीक। एक वेज यहाँ रखा हुआ था, ये रखा हुआ है। अब मान लीजिए इसको हम सूडो फोर्स का वर्क ही पूछना है, यहाँ से लेके यहाँ तक। ये लोकेशन बी है और ये लोकेशन ए है, ये एंगल थीटा, ठीक है। अब आपको मैं बोल देता हूँ, find the work done by the pseudo force from A to B. Block पर सूडो फोर्स ने कितना वर्क किया होगा अगर ब्लॉक ए से बी में डिस्प्लेस हुआ होगा तो। तो कुछ है नहीं। देखिए सबसे पहले सूडो फोर्स पिक्चर में आएगा कहाँ से, ये जो ऑब्जर्वर यहाँ बैठेगा, एक बना लो यहाँ पर ऐसे, ये देखेगा, ये इस पर सूडो फोर्स देखेगा, इधर कितना बताइए, एम ए नॉट। और ये ब्लॉक कहीं भी आ जाए, जैसे ब्लॉक यहाँ भी आ गया होगा, देखिए इसी में कर देता हूँ मैं, तब भी बताइए सूडो फोर्स तो इधर ही लग रहा होगा ना। जब ये यहाँ आ गया होगा तब भी सूडो फोर्स यहीं लग रहा होगा। तो बताइए सूडो फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट कितना है, क्या वो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्प्लेसमेंट है? अगर ये आर इसका रेडियस है तो ये कितना होगा बताइए, आर साइन थीटा। और सूडो फोर्स क्यों कांस्टेंट है तो इसका वर्क भी पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा। सीधे सीधे pseudo force M A naught multiplied by displacement in the direction of force. तो बताइए ये जो डब्ल्यू एम ए नॉट आ जाएगा, ये आ जाएगा एम ए नॉट इंटू, बताइए क्या ये लिखा जाएगा R sine theta, R sine theta. ठीक है, एकदम आसान क्वेश्चन, क्लियर। ठीक है, तो इस लेक्चर को मैं यहीं रोकता हूं, क्योंकि अब अगले लेक्चर में हम आपको पढ़ाएंगे work done by the variable force. ठीक है, चलिए पढ़ाई करते रहिए।